Hello dear friends, welcome back to Team Classes channel, आज के इस वीडियो में हम प्रोज का जो chapter 6 है, poets and pancakes, इसके most important question answer देखनी वाले हैं, बहुत ज़्यादा important question answer आज के इस वीडियो में मैं आपको poets and pancakes के बताऊंगी, जो की आपकी exam के लिए बहुत ज़्यादा important रहनी वाला है, तो चलिए वीडियो को शिरू करते ह Friends, प्रोज के जो बाकी सारे chapters हैं, उन सभी chapters के question answer, important question answer already मैंने complete करवा दिया है, तो उन सभी वीडियो का जो link है description में दे दिया जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप उन वीडियो को देख लीजेगा, और poetry के सारे ही chapter के central idea मैंने आपको हिंदी व्याख्या के साथ complete करवा दिया ह इस वीडियो को देखने के बाद से वो वीडियो भी जरूर देख लीजेगा, और friends, अगर आपने Team Classes चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो फटा-फट से सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन मल को भी on कर दीजेगा, अब चले देखते इसका पहला question, तो दे वह जायमनी स्टूडियो से कैसे सम्मंदित था, पिनकेक क्या था, वह जायमनी स्टूडियो से कैसे सम्मंदित था, तो चले इसका answer देख लेते हैं, तो देखी friends, answer है पेनकेक वास दा ब्रेंड नेम औफ दा मेकप माटेरियल, माटेरियल का मतलब क्या होता है, माटेरियल का मतलब होता है सामग्री, तो पेनकेक वास दा ब्रेंड नेम पेनकेक क्या था, एक ब्रेंड नेम था, हाना, पेनकेक वास दा ब्रेंड नेम औफ दा मेकप माटेरियल, ठीके न, brand name था, तो इस question का इंसवर आपको मिल गया इसमें, कि what was pancake, pancake क्या था, तो pancake जो है, वो make-up सामगरी का brand name था, आगे जो आपसे इसी में परशने पुछा है, how was it related to Gemini Studios, यह जो pancake था, वो Gemini Studios से कैसे संबंदित था, तो चलिए इस का इंसवर देख लेते हैं, It was related to Gemini Studios, because Gemini Studios bought it in truck loads, वो संबंदित था Gemini Studios से, because Gemini Studios bought it in truck loads, Gemini Studios ट्रक भर करके खरीता था, pancake को, इसलिए यह Gemini Studios से संबंदित था, समझ में आ गया, अब चलिए second number का question देखते हैं, Second number question है friends, कि who was the another visitor at Gemini Studios, visitor का मतलब क्या होता है, आगंतुक, तो Gemini Studios में एक अन्य जो आगंतुक था, वो कौन था, why was he welcomed, और उनका स्वागत क्यों किया गया, तो चलिए इसका answer देखते हैं, चला छोड़ा कर रहे, तो देखिए इसका answer है friends, The another visitor at Gemini Studios was a poet, an editor, कोश्चे को मैंने editor लिख दिया है, यह E-D-I-T-O-R है न, an editor, Stephen Spender from England, Gemini Studios के एक अन्य आगंतुक, इंगलेंड के एक कवी, an editor, एक संपादक, Stephen Spender थे, तो friends, इसमें जो पहला question आप से पूछा था, तो उसका answer complete हो गया, अब जो दूसरा प्रशन पूछा है कि why was he welcomed, तो उसमें पूछा है कि उनका स्वागत क्यों किया गया, तो चलिए इसका answer दे पूलर तमील विकली आनंद विक्तन, he was welcomed, welcome का मतलब स्वागत क्या, he was welcomed because he is not a poet, he is an editor, उनका स्वागत क्या गया क्योंकि वे कवी नहीं थे, he is an editor, वह एक संपादक थे, इसलिए नहीं उनका स्वागत क्या गया था कि वो कवी थे, वह एक संपादक थे, इसलिए उनका स्व लुप्रियत तमिल, सापताहिक आनंद विक्तन के संपादक भी थे, हाना तो इसलिए उनका जो है स्वागत किया गया था, अगला question, third number question है friends, कि where was the makeup department of the Gemini Studios situated, Gemini Studios का सिंगार विभाग कहां पर इस्थित था, इस प्रश्ण में आप से पुछ रहा है कि Gemini Studios का जो सिंगार विभ था, सिंगार विभाग मेकप डिपार्टमेंट वो कहां पर इस्थित था, कहां situated था, तो चलिए स्काइन सबर लेखते हैं, देखिये, the makeup department of the Gemini Studios was located in Chennai, in the upstairs of a building which believed to have been the stables of Robert Clive, Gemini Studios का जो makeup department, यानि कि जो makeup विभाग था friends, वो Chennai में, was located in Chennai, in the upstairs of a building, चिनnai में एक इमारत के ऊपर, एक इमारत के ऊपर क्या था, इस्थित था, located था, which believed to have been the stables of Robert Clive, और friends, जिसके बारे में ऐसा माना जाता है, कि यह Robert Clive का अस्थवल था, तो friends, यह थे 3 most important questions, poets and pancakes chapter के, तो इसे अच्छे से याद कर लिजेगा, इसकी हिंदी भी मैंने आपको अच्छे से बता दी है, तो question बहुत यादा important है friends, आपकी exam के लिए, इसे अपनी copy में भी note down कर लिजेगा, और अच्छे से याद कर लिजेगा, तो friends, अगर आपको यह वी important question नहीं आद किये है, उनसा भी chapters के important question अच्छे से फंड लिजेगा, और poetry के जो central idea आपने अभी तक नहीं आद किया है, उनके भी central idea अच्छे से याद कर लिजेगा, जो की बहुत important है आपकी exam के लिए, कमेंट करके बताएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, अगर इससे related को question पूछना हो, तो आप पूछ सकते हैं कमेंट में, वीडियो को share जरू कीजिएगा, आपने फ्रेंड के बास, मिलते हैं next वीडियो में एक नए topic के साथ, तब तक के लिए thank you so much